जिला आपदा प्रवंधन प्राधिकन के माध्यम से प्राकृतिक आपता से निपटने के लिए दो दिवस्ती प्रशिक्षन सिवर पुलिस लाइन मंडी में अरम हुआ जिसका शुभरम उपायोक तरीक बेद ठाकूर ने किया इस मौके पर उन्होंने बताये कि बरसात का मौसम समीप होने के चलते हमें हर प्रकार की आपता से निपटने के लिए तियार रहना चाहिए उन्होंने कहा कि आपता के बाद सर प्रतम स्थानियों लोगों का बचाव कारियों के लिए सबसे महत तपूर्ण योगदान रहता है उसके उपरान पुलिस के जवानों का बचाव राहत कारियों का कारे शुरू होता है इसे ध्यान में रखते हुए ग्रामिन वपंचायस तर पर स्वेंसे भी तियार किये गए हैं पूरे जिला में लगपक दस हजार से अधिक स्वेंस सेवियों को आपता प्रबंधन के बारे में परशिक्षित किया गया है उन्होंने कहा कि मंडी चिला से विविन स्थानों में तैनात दोस्तों पुलिस वो होमगाड के जवानों को आपता से निपटने के लिए विशेश परशिक्षिन परदान किया जा रहा है इस परशिक्षिन में आपता के समय कानून व्यवस्था बरकरार रखना था यातायात को सुचारू रूप से चलाने सहीत अन्य कारियों के बारे में परशिक्षित किया जा रहा है इसके अतरिक्त अगनी श्रमन प्रथम उपचार मचाव तथा राहतकारों को निभाने में पुलिस महित्तपोन योगदान देती है इन सबी करतव्यों का निर्वहन पुलिस सही धंक से कर सके इसी उदेसे से ये कारशाला आयोजित की गई है इस अपसर पुलिस अधिक्षक गुर्देव चन तता अतरिक्त जिला दंड़ दिकारी राजीप कुमार ने भी अपने विजार रखे इसके अतरिक्त दिली से आये हेमत कुमार नी तेश कुमार ने आपता से निपटने के बारे में जानकारी दी करी आने वाला जो हमारा बरसात का सीजन है उस जुष्टी से हमारे जितने भी डिजास्टर से समबंदी जितने भी लोग है जो स्टेकोल्डर से उनको चरण बद तरीके से सबको ट्रेविंग देने का हमारा प्लान है इसमें पहले चरण में हमने 200 के करीब हमारे जो वॉलिंटियर्स थे उनको हमने ट्रेडिंग दी और आज जो है वो पुलिस के हम 200 लोगों को ट्रेन करने जा रहे हैं जिसमें कि आज पहला बैच यहां पर मंडी मुख्यालय में तीस का बैच यहां पर लगाया जया है और आने वाले 10 दिनों में बाकी जगा पर भी इस तरह की ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि सभी लोग जो है कॉंपेटेंट हैं उनके पास आवज चेक स्किल्स हैं कि एक डिज पुन तरीक है जुस मेरी समस्कापन